iOS 16.7.3 battery test plus क्या कुछ overall performance निकल के आई है इस update के बाद तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास iPhone X model है जिसका मैंने आप ए Geekbench भी test किया है और आप सभी यहाँ पर operating system में देख सकते हैं 16.7.3 latest update है जिसको मैंने download and store किया है अब देखो यही same update मैंने अपने iPhone 8 Plus के उपर भी डाला हुआ है आपको दिखा देते हैं यहाँ मुझे क्या कुछ battery result निकल किया है वो मैं आपको बता देता हूँ Sorry for late guys यह video काफी ज़्यादा late हो गई है मैंने इसको I think after noon याफी morning में डाल देना था बट मैं some reason कुछ busy हो गया था that sign ही डाल पाया तो और भी ज़्यादा better result निकल किया है मेरे पास तो इसको मैंने use नहीं किया है तो इसके अंदर भी मैंने update किया हुआ है तो फिलाल मैंने इस iPhone के अंदर इसको कल के दिन update किया था तो अभी जो हम जाते है तो actually guys मैंने कल के दिन इस iPhone को fully 100% चार्ज किया है इसको जो है almost मैंने 5-6 hours continuously यूज़ भी किया है तो आप कहेंगे भाई आपका लास्ट चार्ज जो हाँ पर 5-minute अग गो बता रहा है तो दोस्तों यहां पे मैंने fully इसको चार्ज करके fully used कर डाला था तो यह shutdown भी हो गया था तो मेरे पास जो data निकल के आया है वो मैं आपको accurate data पता देता हूँ मेरे iPhone में इस update को download करने के बात बैटरी जो है down जाला हो रही याफी नहीं वह भी मैं तुम पता देता हूँ कहलें कि यहां पे usage निकल के यह कलका है दोस्तों यहां पे last 24 hours का ही दिखा रहा हूँ में 5 hours 51 minutes तो और मुस्ट मालो कि यहां पे 6 घंटे का मेरे को battery backup मिला है इस iPhone में इस update को करने के बाद तो मैं दुबारा से लेके जाता हूँ अपने यहां पे इस तरीके से आप यह मत सोच किया था ताकि मैं आपको review दिखा पाऊं तो इसकी जो मुझे को average कहलें कि यहां पे जो usage निकल के आई है वो है कि मैं को 5 hours का अच्छा कासा backup मिला है इस update के बाद क्योंकि गाइस में इस iPhone को हमेशा यूज करता रहता हूँ तो डैर्स से मुझे अच्छे साइडिया है कि iPhone य पान के चलो मैं रखो अभी backup जो है 5 से लेकर 6 hours के बीच जो है अच्छा का सा backup मिल जाता है जैसे मर्जी उस करो और मुझे अवर ड्रेन नहीं लग रहा है क्योंकि अभी मैंने चार्ज पर लगाया just 20% ताकि मैं इसको वीडो बना पाऊं तो मुझे 6 hours का backup मिला है इस update के बा 26 अक्टूबर को जो कि एक update आया था 16.7.1 और यहां पर आज जो है update किया मैंने directly किया है यहां पर जो कि है 16.7.3 ठीक है तो अभी जो है आपके सामने data है 26 अक्टूबर का मैं दिखा ज़ता हूं इस तरीक इस देख सकते है multi core score और यहां पर आ जाता है single core score देको multi core score जो है 22. यहां पर जाते हैं जीपी यू बेंचमार्क वैल्यू तो यहां पर जाते हैं आज के ताइम तो यह जो दोस्तों यहां पर मैं कहूंगा इस update के बाद जो है बेंचमार्क वैल्यू ते हैं डाउन हो गी है कहा जाता है कि अगर बेंचमार्क वैल्यू जो है आप पहले अपडेट से आप ज्यादा अची आती है वैल्यू बढ़कर आनी चाहिए जैसे पहले 100 आई थी तो आप 200 होनी चाहिए तो कहा जाता है कि इसकी और परफॉर्मस बढ़िया की जाती है बट यहां पर वैल्यू कुछ है डाउन हो गई है तो कहीं नहीं दोस्तों मुझे लग रहा है यहां पर कुछ इशू होंगे डैट साय बट ऐसा नहीं कि आपका आइफोन जो है स्पीड कम होगी ऐसा कुछ भी नहीं बिल्कुल ठीक ठाक चला है बट इस अबडेट के बाद मुझे कोई भी ग्लिच की इशूस आ जाए तो आप सकते इस अब्डेट को अगर कर लिया तो कोई बात नहीं ज्यादा बड़ी बात निये माइनर सा अब्डेट है और बग फिक्स के लिए होता है तो इसलिमें कोई सोचने वाली इतनी बात नहीं कि यार मैंने इस अब्डेट को डाउनलोड कर लि होगा पहले के मकाबले आपको थोड़ी सी कम परफॉर्मेंस और बैटरी मिलेगी तो इस अब्डेट में मुझे थोड़ी सी खामिया नजर आई हैं और लेट सी मैं और इसको यूज करूंगा मुझे क्या बग्स मिलते हैं वो भी शेयर कर दूँगा तो यदि तुमने नही आईफोन है और किस आईफोन में यूज कर रहे हैं कितनी बैका मिली आप मुझे मेंशन करके बता सकते हैं तो आज किस वीडियो में दोस्तों इतना ही मिलते है नेक्स टूड़ में थैंक्यू सो मच गाइस